बहुत मुश्किल के पढ़ाए हैं। आज हमारे घर में किसी तरह कुछ भी नहीं। कोरोना काल में अभी ठेला में चार सौ रुपया की पूंजी लगाते हैं, पाँच सौ रुपया की पूंजी लगाते हैं तो बेचते हैं तो चार सौ आता है, सब नुकसान चल जा रहा है। कैसे हम चला रहे हैं हमरा भगवान ही जानते होंगे। मुख्यमंत्री क्या बुझा रहा है? इनको तो वोट मांगे, झूठ बोल के हम लोग सब वोट ठग लिए, ठग लिए। आवाज यहाँ स्थिति कर दी है, पूरा jharkhand के नवयुवक लोग के बेरोजगार कर दिए हैं।
panchayat sachiv परीक्षा में कई ऐसे सफल अभ्यर्थी हैं जो रिजल्ट का इंतजार करते करते थक गए और अंततः कमाने के लिए बाहर चले गए। उसी में से एक डाल्टनगंज के चैनपुर के रहने वाले हैं और जब वह बाहर कमाने के लिए चले गए हैं और अब जब ranchi के राजभवन के पास panchayat sachiv जो परीक्षा है उसकी नियुक्ति पत्र देने की मांग को लेकर आंदोलन चल रहा है, तो उनके पिताजी अभी इस आंदोलन में शामिल होने के लिए आए हैं। क्या नाम है आपका?
मेरा अरुण कुमार नाम है।
अरुण जी, आपका बेटा और बेटी दोनों
दोनों सफल हुए हैं।
आप आए क्यों आंदोलन में?
लड़का बोला कि हमको पापा मदद करो, हम आ गए। हम कहे कि मनोबल सभी को नहीं करेंगे, ऊंचा करेंगे तो फिर छूट जाएगा, छोटा हो जाएगा। अब लड़के भी हमरा से दिक्कत मान लाए, हम आ गए हैं।
तो आपका लड़का कहाँ गया है?
पंजाब चला गया है।
क्या करने के लिए?
वो कौन सा काम कर रहा है हमको समझ में नहीं आ रहा है, पता क्लियर नहीं बताता है। कभी कहता है कि फैक्ट्री में है तो कभी शराब की दुकान में है, इसी तरह बताता है और ढंग से रह नहीं रहा है एक जगह।
मतलब यहाँ नौकरी लग जाता तो यहाँ रह।
हाँ, यहाँ रहता है। बताइए, हम पढ़ाए हैं बाहर रहने के लिए, हैं? लड़की का शादी फिक्स कर दिया है, उसका ठेका हो गया है। नौकरी वाला लड़का बोला कि आपके बच्ची का नौकरी होने वाला है शादी, नौकरी वाला नौकरी ही खोजता है। आज मेरा जवान वो खाली होगा कि नहीं होगा? हैं? मुख्यमंत्री का जवान का कुछ वजन सोचना चाहिए कि हम क्या किए हैं। गलती अगर मुख्यमंत्री करे तो उसका भोगी बच्चे लोग होगा, हैं? बच्चे लोग अगर होगा तो हम राज्यपाल महोदय से, मुख्यमंत्री महोदय से आग्रह हाथ जोड़ करके कह रहे हैं कि यह जो रद्द कर रहे हैं इसको वापस लें और इसको जल्दी से चालू करें और हमारा घर के पता करें। मेरा घर के सिवाय किसी तरह का एक इंच अगर जमीन होगा तो हम सब राज्यपाल के नाम से लिख देंगे। मैं मात्र घर के सिवाय एक इंच कहीं जमीन नहीं है, हम तुरंत लिख देंगे। मेरा जबान ही रजिस्टर ही है।
आप क्या काम करते हैं?
हम आइसक्रीम तो चना बादाम इसी तरह बेचते हैं, हाँ, घूम घूम करके बेचते हैं।
घूम घूम के ठेला में,
ठेला में, ठेला में डेल माने कभी डेलिया में भी हो गया ना तो ज़्यादा ठेले में चलाते हैं हम।
बहुत मुश्किल से बच्चे को
हम बहुत मुश्किल के पढ़ाए हैं। आज हमारे घर में किसी तरह कुछ भी नहीं। कोरोना काल में अभी ठेला में चार सौ रुपया की पूंजी लगाते हैं, पाँच सौ रुपया की पूंजी लगाते हैं तो बेचते हैं तो चार सौ आता है, सब नुकसान चल जा रहा है। कैसे हम चला रहे हैं हमरा भगवान ही जानते होंगे। मुख्यमंत्री क्या बुझा रहा है? इनको तो वोट मांगे, झूठ बोल के हम लोग सब वोट ठग लिए, ठग लिए आवाज यहाँ स्थिति कर दी है, पूरा jharkhand के नवयुवक लोग के बेरोजगार कर दिए हैं। और यह मजबूरन कुछ सोचना पड़ जाएगा, ये लोग कुछ सोच करके कुछ कर देंगे तो इसका जवाबदेही कौन होगा? इसका जवाबदेही होगा कौन? हम राज्यपाल महोदय से आग्रह कर रहे हैं कि मुख्यमंत्री को जगाएं और वो अपने भी जागे, कुंभकर्ण न बने। हाँ, जागे और जगाएं मुख्यमंत्री को कि ऐसा ऐसा ना हो, न तो यहाँ फिर मुश्किल हो जाएगा उनको। नारा देते हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, उसका जवाब देते क्या होता है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का? उसका जवाब आन के सबके बीच में दे, हिम्मत है तो, अगर सुन रहे हैं तो जवाब दे। ये कह दिए हो गया, बोली कि कुछ वजन होना चाहिए।
आप जब आंदोलन में आ गए हैं तो फिर तो कमाई उमाई भी रुक।
न रुक गया है, मेरा कुछ भी नहीं है अब, अभी एकदम बिल्कुल ही कमाई नहीं है, एकदम ही नहीं है। हम लोग कैसी तरह निकल रहे हैं, मन कितना चल रहा है वो भगवान ही जानते हैं। हम क्या करें, लाचारी न हम आए हैं सब छोड़ करके। हम राज्यपाल महोदय से, मुख्यमंत्री महोदय से हाथ जोड़ के विनती कर रहे हैं कि यहाँ आन करके दुख दर्द को समझें, कम से कम समझे, सभी को सफल करें, सभी को रिजल्ट निकाल करके अपना ज्वाइन करवावें। मेरा बेटा भी आ जाए, बोलते हैं कि मेरा jharkhand के कोई बाहर नहीं आएगा। आज मेरा बेटा के बोला में हिम्मत है तो पंजाब से बोला में कहते हैं कि नहीं कहीं जाएंगे बाहर, क्यों बाहर चला गया? पढ़ लिख करके बेटा लेबर में काम करेगा jharkhand में, लेबर के सिवाय कुछ नहीं करेगा, चना बादाम बेचेगा, उसको तो शर्म लग रहा है बेचने में। आज याद करे मुख्यमंत्री महोदय कि पहले हम क्या था, वो अभी मुख्यमंत्री पे पहुंच गए हैं। उनको अगर छोटा काम मिलेगा तो करेंगे, पढ़ा लिखा लेके बताइए क्या चना बादाम बेचेगा, लेबर काम करेगा। वो अपना इज्जत बचा करके बाहर चला गया है, वहीं अपना जो भी करे इज्जत तो पाइल है। शादी ब्याह होना मुश्किल है। समाज के लोग बोल रहे हैं कि निकामा आदमी के साथ क्या शादी करेंगे, अस्थिर से है नहीं, एक जगह बाहर है, शादी होना मुश्किल है। तीस साल से बेसी उम्र हो गया, क्या चालीस पचास साल में शादी होगा तो jharkhand उजागर होगा? यही नवयुवक से तो jharkhand आगे बढ़ रहा है। मुख्यमंत्री महोदय को सोचना चाहिए कि हम यह क्या किए हैं और क्या नहीं किए हैं। अगर गलती अपने कर रहे हैं तो सब परि नवयुवक लोगों को पर सजा गिराएंगे। अगर गलती है तो अपने ने किए हैं। मुख्यमंत्री रघुवर दास के जेल में डाले, गलत अगर किए हैं तो हिम्मत है तो उनको डाल के देखे, लेकिन इन लोग लइकन के नहीं होना चाहिए। पूरे jharkhand के panchayat sachiv लोग जितना भी पास किए हैं, इन लोग का जवाब अगर गलत मिला तो सोच ले में वही जवाब देना उनको मुश्किल हो जाएगा।
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.